दोस्तों, वैसे तो YouTube हमेशा कुछ नए नए अपडेट्स करता रहता है और नए नए अपडेट्स लाता रहता है, लेकिन इस बार YouTube ने YT studio application में कुछ नए फीचर को ऐड किया है, एक नया अपडेट लाकर। जी हाँ दोस्तों, हमारा YT studio application जो है उसमें YouTube ने एक नए फीचर को ऐड किया है, जिसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और ये अपडेट मुझे कल की डेट में ही मिला था। चलिए मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले कि मेल क्या आया है। एक्चुअली YouTube ने हमें मेल करके बताया हुआ है कि ये अपडेट आने वाला है। मैं स्विच कर लेता हूँ अपने चैनल वाले आईडी पर। अब आप देखेंगे YouTube की तरफ से मेल आया हुआ है और यहाँ पर मेल में क्या लिखा हुआ है, ये सबसे ऊपर लिखा है ना YouTube क्रिएटर्स। मैं इसे ओपन करता हूँ। अब ये मेल आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है a new way to view your YouTube payment details. और हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए लिखा है hi Anand, we recently rolled out a new beta feature to easily view your channel's payment activity right from the YouTube studio app. बाकी आगे और भी चीज़ें लिखी हुई हैं, नीचे बताया गया है what payment details will see, क्या हम देख सकते हैं, और भी चीज़ें बताई गई हैं। वैसे ये मेल हो सकता है कि आपको भी मिला हो, अगर नहीं मिला है तो बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा। लेकिन ये जो अपडेट है ये अभी बीटा पर है। देख सकते हैं यहाँ पर क्लियरली लिखा है यूट्यूब ने मेल में कि we recently rolled out a new beta feature to easily view your channels. Beta feature है ये अभी, तो ये अभी शायद सभी लोगों को नहीं मिला होगा, कुछ लोगों को मिल चुका होगा, कुछ लोगों को नहीं मिला है। तो दोस्तों इसी अपडेट के बारे में मैं आपको बताऊंगा और YT studio application में दिखाऊंगा कि क्या नया फीचर ऐड किया है YouTube ने। तो वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक, चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे यूट्यूब और फेसबुक से जुड़े हुए वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम YT studio application को ओपन करते हैं। मेल आपने देख लिया है। अब YT studio application को हम ओपन करेंगे तो अभी तक हमें जो YT studio application का जो इंटरफेस है ऐसा ही दिखता है। ये मेरा दूसरा चैनल है, एक्चुअली मेरा चैनल है ही नहीं, ये टेम्परेरी चैनल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ऐसा इंटरफेस दिखता है और हमारा चैनल अगर मोनेटाइज होता है, अगर हमारा चैनल मोनेटाइज रहता है तो हमें व्यूज, वॉच टाइम और नीचे में अट्ठाईस दिनों की जो अर्निंग होती है वो सारी चीज़ें यहीं पर देखने को मिल जाती हैं। और अगर हम नीचे अर्न पे टच करते हैं तो यहाँ पे हमें become a YouTube partner program, अगर चैनल मोनेटाइज नहीं है तो ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है, क्राइटेरिया वगैरह। और अगर हमारा चैनल मोनेटाइज है तो ये जो अपडेट है ना ये मोनेटाइज चैनल के लिए ही आया हुआ है। तो मैं सबसे पहले स्विच करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, जो कि आप ये वीडियो देख रहे हैं जिस पर, ठीक है। अब देखिए, अब हम जैसे ही स्विच करते हैं अपने इस वाले चैनल पर, मेन चैनल पर मतलब, अब आप देखेंगे मेरे सब्सक्राइबर्स वगैरह दिख रहे हैं, यहाँ पे मेरी एस्टिमेटेड जो रेवेन्यू है वो भी दिख रही है। लेकिन अब मैं यहाँ पे अगर अर्न पे टच करूंगा ना तो एक नया ही फीचर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देखते हैं you are a YouTube partner और यहाँ पर मेरी अर्निंग शो कर रही है, कितना मैंने पैसे कमाया है वो यहाँ पर क्लियरली साफ साफ देखने को मिल रहा है, जो कि पहले देखने को नहीं मिलता था। अगर हमें ये चीज़ देखना होता था तो हमें या तो फिर इसमें यहाँ पर फिल्टर लगाना पड़ता था या फिर हमें कंप्यूटर या लैपटॉप पर डेस्कटॉप पर चेक करना पड़ता था, यानी स्टूडियो वाले पेज पर जाकर वेब वर्जन पे। लेकिन अब YT studio application में हमारा अर्निंग डायरेक्टली यहाँ पर शो कर रहा है। अभी आप देखते हैं मेरी अर्निंग यहाँ पर आपको दिख रही है एक सौ उनतीस दशमलव दो आठ डॉलर।
और अगर मैं यहाँ पर व्यू पेमेंट एक्टिविटी पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या दिख रहा है, मेरी अर्निंग, टोटल अर्निंग अभी दिख रही है एक सौ उनतीस दशमलव दो आठ डॉलर दिख रहा है। बाकी इसके पिछले महीने में या उससे पिछले महीने में जो हिस्ट्री है ना कि कब कब हमने कितना पेमेंट यूट्यूब से रिसीव किया है, वो सब कुछ यहाँ पर दिख रहा है। जैसे फरवरी का दिख रहा है एक सौ तिरपन डॉलर, ऐसे ही अलग अलग डेट मंथ के जो दिख रहे हैं वो दिख रहे हैं। मेरा लास्ट पेमेंट दिख रहा है एक सौ आठ डॉलर का, अभी इस बार का एक सौ उनतीस डॉलर का। तो ये जो पेमेंट की हिस्ट्री है ना, ये पहले हमें वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में देखने को नहीं मिलता था। इसे चेक करने के लिए हमें स्टूडियो पर मतलब कंप्यूटर या लैपटॉप पर अपने चैनल को ओपन करना पड़ता था स्टूडियो पेज पर, या फिर अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउजर को डेस्कटॉप साइट पर करके चेक करना पड़ता था। लेकिन अब ये फीचर हमें वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में ही यूट्यूब ने दे दिया है। आपको ये अपडेट अभी तक मिला है या नहीं मिला है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ।